रिन्मुक्तेश्वर मंदीर और समाधी इसतर पर दर्शन करने आया पुर्वगादीपदी के परिजनों के साथ गाली गलोच व विवाद का एक वीडियो सामने आया है जिसकी शिकायत महिला थाने में भी की गई है रिंप्तिश के पुर्वगादी पती पती के आकस्मी मोथ के बाद उनके परिजनों को वर्दमान कबजधारियों ने बाहर कर दिया था जबकि इस परिवार के पुर्वजों की समाध्य वहां मौजूद है वर्दवान की आवेद कभजधार्यों द्वारा इस परिवार को पूझन अर्चन करने से रोका जाता है जब कि इस संपती पर इस परिवार की महिलाएं देव उठनी एकादशी पर रिणमुक्तेश्वर मंदिर पर गई थी तो वहां के लोगों ने गंदी गालिया देकर उन्हें वहां से बाहर कर दिया उसका वीडियो भी सामने आया है नाथ योगी परिवार की महिलाएं वह बच्चों को गाली दी और गोली माने की धमकी दी ये वीडियो में सब रिकॉर्ड है और समनित वीडियो और जब अजस्ती डिलीट कर दिये गए समादी एसल के पास बंदूक दिखाई गई तिधा जान से माने की धमकी दी गई इसकी शिकात खुश्बू योगी चंदरकानता योगी और नीम योगी ने महिला थाने पर की है कि दर्सन करने गए तो आप समादी बिचा रहे थे बच्चों परिवार के सब के साथ तो वाँ पे गए तो बोले किदर गुस्ती जा रही है गाली गुपते से बात करी मा बेन की गाली बाकी मतले ऐसी सी गाली बाकी नंगी गई क्या बताए और बंदूग लिका ली चमका आदर वीडियो में चुड़ा के डिलीट कर दिया उन लोगों ने इदर दिखना मतलू कि